नमस्कार, मैं हूं परवीन पठान और बहुत ही स्वागत करती हूं आपका SAMACHar INDIA NEWS में। आइए शुरू करते हैं आज की खबर। सूरत शहर के घोड़दौड़ रोड पर स्थित करीमाबाद के निवासी और खोजे समाज के व्यापारी अनवर भाई दूधवाला के पुत्र कोमिल दूधवाला, जिसकी उम्र 32 साल है, बीते गुरुवार के दिन एक फोर व्हीलर कार में आए चार लोगों ने कोमिल का अपहरण किया था और उसके बाद पुलिस द्वारा गत रोज शाम को कोमिल को अपहरणकर्ताओं से मुक्ति दिलाई गई थी। अपहरणकर्ताओं ने कोमिल के पिता से फिरौती में तीन करोड़ रुपए की मांग की थी और फिर अपहरणकर्ताओं ने फिरौती के पैसों में से एक करोड़ रुपए कोमिल के पिता से वसूल भी किए थे। अपहरण और किडनैपिंग में शामिल आठ अपराधियों को भरूच टोल नाका के पास से गिरफ्तार करने में सूरत पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। सभी अपराधी फिरौती के पैसों का बंटवारा करके शहर छोड़कर भागने का मंसूबा बना रहे थे, लेकिन उनका ये मंसूबा कामयाब हो उससे पहले ही पुलिस ने उन्हें अपनी हिरासत में लिया है। पकड़े गए आठ अपहरणकर्ताओं के पास से पुलिस को दो रिवॉल्वर, नगद रुपए निन्यानवे लाख सहित कुल रुपए एक करोड़ सोलह लाख का मुद्दामाल बरामद हुआ है और किडनैपरों को सलाखों के पीछे पहुंचाया गया है।
मिली हुई जानकारी के मुताबिक गत गुरुवार के दिन सूरत के घोड़दौड़ रोड पर स्थित करीमाबाद सोसाइटी के निवासी अनवर भाई दूधवाला के पुत्र कोमिल रोज की तरह अपनी बाइक पर सुबह सवेरे करीब छः बजकर चौपन मिनट पर अपने घर से जिम जाने के लिए घर से बाहर निकला। घर से निकलते ही करीब 350 मीटर की दूरी पर कृष्णकुंज सोसाइटी के समीप स्पीड ब्रेकर आने की वजह से उसने अपनी बाइक की रफ्तार धीमी की और उसी समय पर एक फोर व्हीलर कार में आए अपहरणकर्ताओं ने उसकी बाइक को जोर से टक्कर मार दी और उसके बाद कार में सवार चार अपहरणकर्ताओं ने जबरन कोमिल को पकड़कर उसको अपनी कार में बैठाया और वहां से फरार हो गए। घटना की जानकारी पुलिस को मिलते ही तुरंत उच्च अधिकारियों का काफिले सहित बड़ी संख्या में पुलिस का काफिला मौके पर पहुंचा, जहां पर मौका वारदात पर से कोमिल के बूट और बाइक पुलिस को बरामद हुई। समीप में स्थित बंगलों में लगे सीसीटीवी की फुटेज खंगालने पर पुलिस को पता चला कि एक सफ़ेद कलर की एक फोर व्हीलर स्कोडा कार में कोमिल की किडनैपिंग की गई है, जो कि फुटेज में कार का नंबर कुछ साफ दिखाई नहीं दिया। घटना बनने को करीब एक घंटा बीतने के बाद अपहरणकर्ताओं का फिरौती मांगने के लिए कोमिल के पिता को फोन आया, जिसमें अपहरणकर्ताओं द्वारा कोमिल को मुक्त करने के लिए तीन करोड़ रुपए की फिरौती मांगी गई। अपहरणकर्ताओं ने फिरौती मांगने के लिए जो कॉल कोमिल के पिता को किया था, तब करीब सुबह के साढ़े आठ बजे थे। फिर उसके बाद फिरौती के पैसों के लिए बार बार मांगने के लिए अपहरणकर्ताओं ने लगातार सात से आठ कॉल कोमिल के पिता को किए। फिरौती में मांगी गई तीन करोड़ की रकम पूरी नहीं मिलने पर अपहरणकर्ताओं द्वारा कोमिल को जान से मार देने की बात भी किडनैपरों ने कोमिल के पिता को कही थी, जो कि शुरू में तीन करोड़ की फिरौती मांगने के बाद परिवार द्वारा इतनी बड़ी रकम का अरेंजमेंट नहीं होने पर अपहरणकर्ताओं को बताया गया तो फिर अपहरणकर्ताओं ने दो करोड़ रुपए की मांग की और फिर आखिर में एक करोड़ रुपए फिरौती के मांगे, जो उन्होंने वसूल भी किए। व्यापारी के बेटे को अपहरणकर्ताओं ने अपनी कार में सूरत जिले के कीम, मांडवी, कठोर, तड़केश्वर जैसे विस्तारों में कार में घुमा घुमा कर उसे कंफ्यूज किया। अपहरणकर्ताओं के पास रिवॉल्वर जैसे हथियार होने की वजह से कोमिल बहुत घबरा गया था, इसलिए वो कुछ नहीं कर पाया। फिरौती में मांगे गए पैसों में से एक करोड़ रुपए अपहरणकर्ताओं को मिल जाने से उन्होंने उसे मुक्त कर दिया। देर रात पुलिस द्वारा मुक्त करवाए गए व्यापारी के पुत्र कोमिल की पुलिस द्वारा पूछताछ कर गहराई से जांच पड़ताल शुरू की गई, जिसमें पुलिस को मिली खुफिया जानकारी के मद्देनजर पुलिस की टीम ने जबरदस्त कार्यवाही करके भरूच और कीम की तरफ जांच शुरू की और सूरत की क्राइम ब्रांच पुलिस ने भरूच टोल नाका के समीप से चार अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार किया। पुलिस द्वारा चारों अपहरणकर्ताओं की कड़ाई पूर्वक पूछताछ करने पर पता चला कि इस किडनैपिंग प्लानिंग में चार नहीं बल्कि आठ लोग पूरी गैंग में शामिल हैं। पुलिस द्वारा देर रात पकड़े गए चार अपहरणकर्ताओं पैकी दो के पास से पुलिस को रिवॉल्वर बरामद हुई। पकड़े गए अपराधियों की पूछताछ करने पर अपहरणकर्ता अपराधियों ने पुलिस के समक्ष ये बात कबूली कि व्यापारी के बेटे का अपहरण करने के लिए वो सभी पिछले पंद्रह दिनों से प्लानिंग कर रहे थे और पिछले चार दिनों से कोमिल के घर के बाहर वॉच भी रख रहे थे। कोमिल कब घर से बाहर निकलता है, कौन से रास्ते से सवार होता है, कहाँ जाता है और किससे मिलता है, ये सभी बातों की निगरानी अपराधी पिछले चार दिनों से कोमिल के घर के बाहर रख रहे थे। इन सभी बातों की निगरानी रखकर मौका देखकर अपहरणकर्ताओं ने अपहरण की घटना को अंजाम दिया और कोमिल का अपहरण करने के बाद कोमिल के फ़ोन से ही उसके पिता अनवर भाई को फ़ोन करके अपराधियों ने कोमिल को आज़ाद करने के लिए फिरौती की मांग की। पुलिस द्वारा कोमिल के मोबाइल का लोकेशन ट्रैक किया गया, जो कि कामरेज मांडवी विस्तार में होने के बारे में पता चला। पुलिस ने उस दिशा में जांच शुरू की। अपराधी कोमिल को सूरत जिले के गांव-गांव लेकर घूम रहे थे। कोमिल का अपहरण करने के बाद अपहरणकर्ताओं ने कोमिल के पिता से फिरौती के पैसे मांगे और पिता ने दूसरी तरफ पुलिस को इस घटना के बारे में सूचना दी और एक तरफ अपहरणकर्ताओं को किसी व्यक्ति के माध्यम से एक करोड़ रुपए पहुंचाए। फिरौती में मांगे गए पैसों में से एक करोड़ रुपए अपराधियों को मिल जाने से अपराधी निश्चिंत हो गए और ओवर कॉन्फिडेंस हो गए। अपहरणकर्ताओं को लगा कि अब हमें पैसे मिल गए हैं, व्यापारी ने डर कर हमें पैसे दे दिए हैं।
अब कोई पुलिस केस नहीं होगा, हम आज़ाद हैं, ऐसा अपराधियों को महसूस हुआ। लेकिन वो कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस होना अच्छी बात है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस होना बुरा साबित हो सकता है। ऐसा ही कुछ इन अपराधियों के साथ भी हुआ और आखिरकार पुलिस ने देर रात गहराई से जांच पड़ताल कर अपराधियों की खोजबीन कर सभी को अपने स्ट्रांग नेटवर्क से छानबीन करके अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार ही कर लिया। आपको बता दें कि सूरत शहर क्राइम ब्रांच पुलिस द्वारा गत रोज से ही कोमिल के मोबाइल फ़ोन नंबर की लोकेशन ट्रैक की जा रही थी। पकड़े गए अपराधी कोमिल का मोबाइल फ़ोन उसे मुक्त करते समय उसे वापस देना भूल गए थे। बस इसी ओवर कॉन्फिडेंस की गलती की वजह से वो पुलिस के शिकंजे में फंसे। गत रोज शाम से कोमिल के फ़ोन नंबर की लोकेशन कीम मांडवी और भरूच के आसपास ही सिग्नल बता रही थी, जिसके आधार पर सूरत शहर क्राइम ब्रांच पुलिस ने अलग अलग टीम बनाकर जांच पड़ताल शुरू की। अपराधियों द्वारा कोमिल को लेकर सिर्फ हाईवे विस्तार में ही घूमने की बात पर पुलिस ने गौर किया और पकड़े गए अपराधी कोमिल को उसका मोबाइल फ़ोन लौटाना ही भूल गए थे और इसी मोबाइल नंबर को ट्रेस करके लोकेशन पता करके पुलिस ने अपराधियों को गिरफ्तार किया। पकड़े गए अपहरणकर्ता अपराधी अजय रतन भाई दाबला उम्र 21 साल, चिराग गोपाल यादव उम्र 20 साल, सोनू देवपुरी गोविंद पुरी गोस्वामी उम्र 21 साल, फैजान खान नबी खान उस्मान उम्र 21 साल, अरविंद मावजी भाई वाढेल उम्र 46 साल, सूरत के नानपुरा विस्तार का निवासी इश्तियाक रफ़ीक शेख उम्र 33 साल, इरशाद शमशेर मुल्तानी उम्र 26 साल, संतोष सुनूल पाटिल उम्र 26 साल। इन सभी आठ अपराधियों ने मिलकर अपहरण जैसी भयानक वारदात को अंजाम देने की प्लानिंग की थी। पुलिस पूछताछ में अपराधी अपहरणकर्ताओं ने पुलिस के समक्ष ये बात कबूल की है कि इरशाद मुल्तानी पर लाखों रुपए का कर्ज हो गया था, जिससे उसने अपने मित्र इश्तियाक को इसके बारे में बताया। उसके बाद संतोष, अजय और फैजान को इसके बारे में खबर दी गई और फिर राजस्थान के धौलपुर से घटना को अंजाम देने के लिए हथियार मंगवाए गए। फिर उसके बाद अन्य अपराधियों को अपनी जुर्म की प्लानिंग में शामिल करके किडनैपिंग की वारदात को अंजाम दिया गया, ऐसा पकड़े गए अपराधियों ने पुलिस को बताया। पकड़े गए अपहरणकर्ताओं के पास से पुलिस को दो रिवॉल्वर, निन्यानवे लाख रुपए नकद साथ ही मिलाकर कुल रुपए एक करोड़ सोलह लाख का मुद्दामाल बरामद हुआ है। सारा मुद्दामाल पुलिस ने कब्जे किया और अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाकर आगे की जांच सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। रिपोर्ट बाय परवीन पठान, SAMACHar INDIA NEWS.